सो हे गाइस मेरा नाम है तनिष्क और आज की इस वीडियो में आपको क्लास टेन की English book footprints without feet का फोर्थ चैप्टर का शॉर्ट समरी देने जा रहा हूँ अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट इस चैप्टर के मेन करेक्टर का नाम है हॉरस डैनबाय वो एक पचास साल का बूढ़ा आदमी रहता है जो कि अनमेरिड रहता है, उसकी शादी नहीं हुई होती है। उसके सोसाइटी वाले उसके बारे में ये सोचते हैं कि वो एक काफ़ी ऑनेस्ट आदमी है। पर एक्चुअली में वो ऐसा था नहीं क्योंकि वो पंद्रह साल पहले एक चोरी के इल्ज़ाम में जेल जा चुका था। जिस जेल में वो पंद्रह साल पहले था, वहाँ पे एक एक्सपेंसिव बुक की कलेक्शन थी और उस समय से उसने डिसाइड कर लिया कि उसे भी एक्सपेंसिव बुक की कलेक्शन चाहिए क्योंकि उसे बुक पढ़ने का शौक़ था और जिसके कारण उसने डिसाइड कर लिया कि वो हर साल एक बार चोरी करेगा और उन चोरी के पैसों से वो एक्सपेंसिव बुक खरीदेगा। स्टोरी का टाइमलाइन जुलाई है और अगस्त में एक एक्सपेंसिव बुक आने वाली थी जिसका डैन हॉरस को इंतज़ार था और उसने डिसाइड कर लिया कि इस साल वो चोरी करेगा और उस पैसों से वो उस बुक को ख़रीदेगा। फिर वो सर्च करना शुरू कर देता है कि किस घर में वो चोरी कर सके। तो उस समय उसे घर के बारे में पता चलता है जिसके ओनर्स लंदन गए होते हैं। हॉरस ने डिसाइड कर लिया कि वो वहीं पर चोरी करेगा और वो रिसर्च करना शुरू कर दिया उस घर के बारे में। जिस जेल में वो पंद्रह साल पहले था, वहाँ पे एक एक्सपेंसिव बुक की कलेक्शन थी और उस समय से उसने डिसाइड कर लिया कि उसे भी एक्सपेंसिव बुक की कलेक्शन चाहिए क्योंकि उसे बुक पढ़ने का शौक़ था। उसके प्लान के हिसाब से जिस दिन वो चोरी करने जाता है, उस दिन उस घर के हाउस कीपर्स मूवी देखने गए होते हैं और वहाँ पे सिर्फ़ एक शेरी नाम का डॉग रहता है। अभी हर एक हॉरस जैसे हर एक चोर को पता रहता है कि डॉग्स को कैसे कंट्रोल किया जाता है। उनके सामने बिना डरे हुए जाना और उनका नाम बुला बुला कर ट्रीट देना। अब जो हॉरस होता है वो घर के अंदर पहुँच जाता है और पहुँचते ही वो तिजोरी को ढूंढ लेता है। अब जो हॉरस होता है वो ताले चाबी वाला ही काम करता है, ताला चाबी खोलना मतलब ताले खोलने वाला काम, जिसके कारण हॉरस उस तिजोरी का ताला खोल सकता था। पर जिस कमरे में तिजोरी रखी हुई है उस कमरे में एक फ्लावर पॉट है जिसकी फ्रेगनेंस हॉरस को स्नीज़ करा रही है, छींक दिला रही है। जब हॉरस स्नीज़ करते हुए तिजोरी खोल रहा होता है तब पीछे से एक लेडी की आवाज़ सुनाई देती है, क्या तुम्हें ज़ुकाम है? तो हॉरस बिना पीछे मुड़े बोल देता है, नहीं, बस वो फ्लावर पॉट के कारण मेरे को स्नीज़ हो रही है। फिर हॉरस डर जाता है क्योंकि वो सोचता है कि आवाज़ किसकी है, जबकि वो घर में, पूरे घर में अकेला है। जब वो पीछे मुड़ के देखता है तब देखता है उसके पीछे एक यंग लेडी खड़ी होती है। हॉरस को लगता है कि वो उस घर की मालकिन होगी, जिसके कारण हॉरस उससे पूछता है कि आप तो लंदन में थे तो यहाँ कैसे? तो फिर लेडी उसे रिप्लाई करती है कि हाँ, सब लोग लंदन गए पर मैं नहीं गई क्योंकि मुझे अपने ज्वेलरीज को बैंक में सिक्योर करने थे, जिसके कारण मैं लंदन नहीं गई।
पर इस वक्त हॉरस जो है वो पूरा डर चुका था, ये सोचा था कि वो क्या करे। तो उसे वो लेडी कहती है कि तुम डरो मत, ये सब तुम्हारा क्योर हो सकता है, यानी मैं ये सब भूल सकती हूँ और ना ही किसी को बताऊंगी, एक शर्त पर। वो शर्त ये थी कि लेडी उसे बताती है कि उसे आज वो ज्वेलरीज को एक पार्टी में पहन के जाना है और उस पार्टी से आने के बाद वो उसे बैंक में रख देगी। पर वो लेडी जो है वो उस लॉकर का कोड या फिर हम कहें पासवर्ड भूल चुकी थी, जिसके कारण वो लेडी हॉरस से हेल्प कर मांगती है और बोलती है, उसके बदले में बोलती है कि वो जा सकते हैं यहाँ से। हॉरस ने इस डील को एक्सेप्ट कर लिया और उसके लिए उसने वो लॉकर खोल दिया। पर इस वक्त उसने एक गलती कर दी थी। जब वो पहले लॉकर खोल रहा था तब उसने ग्लव्स पहने हुए थे, पर इस बार उसने ग्लव्स उतार दिए थे। जब हॉरस उस लेडी की हेल्प करके अपने घर चले जाता है तब उसके अगले दो दिन बाद उसके घर में पुलिस आ जाती है और उसे अरेस्ट करके ले जाती है। जब हॉरस उनसे पूछता है कि वो उन्हें अरेस्ट करके क्यों ले जा रहे हैं, तब पुलिस वाले रिप्लाई करते हैं कि उसने एक घर से ज्वेलरी चुराए हैं जिसके मालिक ने कंप्लेंट की है और उस लॉकर से हॉरस के फिंगरप्रिंट्स पाए गए। हॉरस उनसे कहता है कि मैंने उस तिजोरी को उसकी ओनर से ही पूछ के खोला था। पुलिस कहती है कि उन ज्वेलरीज की ओनर तो लंदन में है, तो फिर वहाँ पे वो कौन हो सकती है। जब पुलिस ये कहती है तब हॉरस सब समझ जाता है कि वहाँ वो उस रात जो लेडी उसे दिखी थी वो भी एक चोर थी जो उन गहनों को चुराने आई थी।